यह है कॉटन खली जो जो है बकरों में चिकना हट लाने के वास्ते फैट बढ़ाने के वास्ते भीगने दालना है चुन्नी के साथ इसकी कॉंटिटी चुन्नी के हिसाब से 25 परसंट है चुन्नी अगर एक कीलो दाल रहें तो यह पोग कीलो दालना इसको ज्यादा अगर दे दिये तो बकरें मोशंस कर लेते रीजन मालूम ने रहता है फिर मोशंस के दवायां खिला लेते बढ़ते लोगा मोशंस के दवायां अगर नहीं खिलाना है और फैड भी अच्छा लेके आना है बकरों में तो खली हिसाब से देना यह जो है एक कीलो चुन्नी के वासते और किलो खली दाल रहे है इसके नदर है किए किलो चुन्नी भीगा है जो जाकर की ज् très-पौने दो किलो हो जाती है एक किलो जब भीग जाती यह कॉटन खरॲिय भिज्गने बाद पुरी यह इसा सब्लम हो जाती अब इसके अंदर चुनी मिला दे नहीं यह और फुलती इसके अंदर जब चुनी मिलांगे और बाद में जब सुबाद 131, लोको ये रात भर भीगेंगी और कल सुबा में जब देते हो करते अच्छा मिक्स करके दिना है लोको ये पूरी जो है पूरी खुल गई है दो तीन घंटे हो गए भीगने दालके अब पूरी खुल गई है अब इसके बाद जो है चुन्नी आड़ करना है ये एक स्कूप पव करते है पानी थोड़ा जयदा रखना क्योंकि फुल के थोड़ी देर में चुन्नी पूरा पी लेती खली पूरा पानी पी लेती फिर चुन्नी सुबा तक मोटी ने होती और इसको अच्छा ढ़ापना ताके शबा तक इनना अच्छा बाद करदए तक तक भी कोई पी छीज के अपर धाल को जो पुआ डहां कि आनि जो जो साथ है जो अच्छी तरीखे से फर्मेंट हो गए माशाला तबारक अला हुला खुवता इल्ला बिल्ला अब यह चुन्नी को अच्छे तरीखे से मिला लेना है इसमें खली मिलाए थे पनलो का खाथ में खली पूरी खुल गए चीज़ों मिक्स कर लेके अच्छा दाने पूरे बाहर आगा इसर का दाने पूरे बाहर आगा इसर का मिक्स कर लेना आच्छा पूरा मिक्स कर लेके इसमें भी छुननी है पूरी अभी पूरा पानी नहीं है कि यूरा अभी। हूरा इसमेंद। माश्या आब परकाला लौटतायडे मैं। माशाला तबारक अल्दा लाहुरा वलाखो अल्दा विल्ला ये अच्छे तरीखे से फर्मेंट होने के बाद ही जो है अच्छा खाते अगर फर्मेंट ने हुई और खुला रखके छोड़ दिये थंडा रख दिये तो भी नहीं खाते ये लोगां थंडा हो गया तो तबारक अल्दा लाहुरा वला खुवता के कमेंट सुजनक से जुजारिश है के माशाला तबारक अल्दा लाहुरा वला खुवता लाह बिल्ला बोलिये